हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जिन लोगों का एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया है, पहले मैं उन लोगों से थोड़ी सी बातचीत करना चाहता हूँ। रिज़ल्ट के बारे में भी बात करेंगे, ओएमआर आप अपना कैसे देख सकते हो, सारे ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में भी बात करेंगे। जिन लोगों का एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया है उनके लिए मैं बता दूँ, आप फिर से एक बार सिलेबस का प्रिंट आउट ले लें और तैयारी में आज से जुट जाइए। अभी आपके अंदर थोड़ी आग भी होगी कि आपका पेपर अच्छा नहीं गया तो तैयारी भी आप अच्छे ढंग से करोगे। टॉपिक वाइज चीज़ों को पढ़िए, आई रिपीट, टॉपिक वाइज जो है चीज़ों को पढ़िए जिनका पेपर अच्छा नहीं गया है। सरकार चाहती है कि आपका जो है सैलरी का जो बढ़ोतरी है वो ना हो पाए, सरकार का खजाना खाली नहीं हो, इसलिए क्वेश्चन को स्टैंडर्ड वे में सेट किया गया था। तो एक्चुअली ऑनेस्टली एक बात बोली जाए ना, तो आपने अपनी जो पढ़ाई है उसमें भी थोड़ी कमी छोड़ी थी, ढिलाई बरती थी, जिसके कारण आपका पेपर ठीक नहीं गया। कड़वी बात है, कड़वी दवाई है, लेकिन आपको कड़वा घूंट पीना पड़ेगा, सच्चाई यही है। अच्छे से तैयारी करेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे। बाय the way, India एक लोकतांत्रिक देश है, डेमोक्रेसी है। आप भी अपनी बात रख सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कि एग्ज़ाम को लेकर कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, सरकार ने कैसा पेपर सेट किया वगैरह वगैरह। मेरे बात से डिसएग्री करोगे तो भी मैं आपके साथ ही खड़ा हूँ, क्योंकि लोकतंत्र में सभी को बोलने का हक है और सभी को फ्रीडम ऑफ स्पीच है। तो आप अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखिएगा कि पेपर कैसा था, क्या आपकी तैयारी में कमी थी, अगले बार आप क्या आप अच्छे से तैयारी करोगे। तो उसके ऊपर अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए होगी कि PARA TEACHER AAKALAN परीक्षा की तैयारी कैसे करें, नोट्स वगैरह ईच एंड एवरीथिंग, उसके लिए एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा। बस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना है जेएससी, जी हाँ, जैक और पारा। तो नीचे कमेंट करके आप जो है जैक पारा लिख दीजिएगा, तो आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दी जाएगा। तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए अभी फ़िलहाल मैं आपको बता दूं, गूगल पे हूँ, गूगल पे आपको जाना है। देखिए बाय the way, अगर आपको मोबाइल चलाने में थोड़ी दिक्कत आती है, थोड़ा कम चीज़ों को धीरे से समझते हो इंटरनेट वाली चीज़ों को, तो ये वीडियो अपने घर के छोटे बच्चों को दिखा दीजिएगा, उनको आइडिया होगा, वो मोबाइल चलाने में एक्सपर्ट है। गूगल पे आपको जाना है, जिनको समझ में आता है उनके लिए जैक PARA TEACHER पोर्टल आपको लिखना है, सर्च करना है गूगल में। जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने पहला जो वेबसाइट है ये खुलेगा। देखो ये क्या है, H T T P S para C R दो हज़ार बाईस dot J S C exam portal dot com. इस पर आपको जाना है। इस पर क्लिक करोगे तो देखिए क्या वेबसाइट खुलेगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये देखो जैक PARA TEACHER आपको दिख रहा है ना, ये लोगो दिख रहा है Jharkhand board, Jharkhand academic council का। यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड है, यहाँ नोटिस है, यहाँ पे ओएमआर शीट आपको डाउनलोड दिखेगा। आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो देखिए ये ऐसा वेबसाइट खुल जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी अपना एप्लीकेशन नंबर जो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय करा था वो आपको फिल कर देना है। इसके बाद टीचर आईडी और आधार कार्ड का आखिरी चार अंक, लास्ट फोर डिजिट आपको यहाँ पे फिल करना है और डाउनलोड ओ एम आर कर देना है, तो आपका ओ एम आर डाउनलोड हो जाएगा। बाय द वे, अगर नहीं हो रहा है, आई रिपीट, आप जो है 24 घंटे वेट कर लीजिए, हो सकता है कि डाउनलोड हो जाए। कभी-कभी वेबसाइट में प्रॉब्लम आती है, बहुत लोग एक बार ही एक जगह पे एकत्रित हो जाते हैं, मेला में देखना तो भीड़ के कारण जो है थोड़ी बहुत एक जगह से दूसरे जगह जाने में दिक्कत होती है। सेम चीज़ वेबसाइट पे भी होती है, तो यहाँ पे हो सकता है कि आपका ओ एम आर अभी जो है डाउनलोड ना हो पाए, तो छः घंटे, पाँच घंटे, दो घंटे के बाद आप ट्राई कर सकते हो। आपका ओ एम आर अगर डाउनलोड हो जाता है तो यहाँ से मेरी जो टेलीग्राम आईडी है आई MITHUN SINGH, मुझे आप जो है ज़रूर सेंड कर दीजिएगा कि आपका पेपर क्या था और जो जैक का आंसर की है वो मुझे भी पता चल जाए। आई MITHUN SINGH पे आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, थ्रेड ऐप वहाँ भी कर सकते हो मैसेज, और ट्विटर या फिर ये जो टेलीग्राम है, सभी जगह पे सेम ही आईडी, आप मुझे मैसेज जरूर कर दीजिएगा अपना ओ एम आर, ताकि उसके ऊपर जो है एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई जा सके। और वीडियो जो मैंने आप लोगों को बताया था कि तैयारी कैसे करनी है, उसके लिए आपको क्या नीचे कमेंट करना है, जैक पारा। कम से कम अगर 200 कमेंट आ गए ना तो ये वीडियो मैं कल अपलोड कर दूंगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.